नमस्कार मित्रो शमस्याओ के समाधान चैनल में आप सभी का हार्थिक स्वागत है चैनल में पंडित उमाशंकर अगनियोतरी आज आपको बताने जा रहा हूँ धनु राशी वाले जातकों को कौन सा रतन धारन करना चाहिए किस हाथ की किस अंगली में इसे धारन करना चाहिए कौन से वार को धारन करना चाहिए जिगा मित्रो यदि धनो रासी वाले जातकों की जीवन में आ रही बहुत सारी शमस्याएं हैं जैसे कि आपके कार्य बनते बनते रुख जाते हैं आपका कार्य होते होते नहीं हो पाता है तो मित्रो घबराएं नहीं चिंता नहीं करें यदि आप अपने रासी के नुशार र भाधायें आ रही हैं वैं सारे भाधायें दूर होंगी और आपके कारेभ शीकरतासी बनने लगेंगे। जिया मित्रो आपके हर शमस्याओं को दूर करने के लिए आज हम बताने जा रहे हैं कि धनूराशी वाले जातकों को कौन सा रत्नक किस हाथ की किस अंगले में इसे धारन करना चाहिए मित्रो यदि हम धनूराशी वाले राशी के नशार हम जानेगे तो आज धनूराशी के जातकों को बता रहे हैं कि धनूराशी वाले जातक जोतिसास्तर कर नशार इन्हे पीला पुखराच दाहिने हाथ की तरचनी अंगले में धारन करना चाहिए जियामित्रो यदि आप पीला पुखराज पहले ले ले और उसे अच्छे से जाना ले कि यह ओरिजनल है जियामित्रो ओरिजनल पीला पुखराज आप ले करके इसे सोने की अंगुठी में जड़वा ले और फिर इसे गुरुबार के दिन अपने दाहिने हाथ की तरजुनी अंगुली में इसे धारन करें जियामित्रो इसते आपकी सीगरताशे कारें बनने लगेंगे हाँ मित्रो और आपकी हर कारें में आने वाली बाधाएं दूर होंगी जियामित्रो धन्यवाद